हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल पे। आज है तीन दिसंबर 2021 और SSC gd exam का पहली पाली का पेपर, आज की पहली पाली का पेपर सफलतापूर्वक संपन्न हो चुका है। पूरे पेपर का हल आपको आज के मिलने वाला है। GK, GS, current affair, math के और रीजनिंग के सभी सटीक क्वेश्चन और उनके आंसर आप लोगों को पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाएगी। हमारे जितने भी छात्र हैं जिनका आगे की शिफ्टों में लगा हुआ है उनके लिए आज के वीडियो का एनालिसिस करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। आज के क्वेश्चन का लेवल कुछ ज़्यादा ही हाई था और ये सभी आप लोगों को ज़रूर एनालिसिस करना चाहिए कहाँ से कौन सा क्वेश्चन पूछा जा रहा है और बेसिक बातें आप लोगों के यहाँ पे आपको ध्यान में रखनी होंगी जिसकी जिसके कारण आपको पाँच से दस नंबर तो ऐसे ही बढ़ जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की पहली पाली का एनालिसिस। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, न्यूनतम आयनन विभव वाला तत्व है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर था सीजियम। सीजियम इसका राइट आंसर है। इसका आयनन विभव जो होता है ये सबसे कम होता है। सीजियम का आयनन विभव सबसे कम होता है और राइट आंसर था सीजियम। ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए थे और उनमें से सीजियम का आयनन विभव सबसे कम होता है। अगला क्वेश्चन है, लाल वर्णक शैवाल होते हैं। तो आपको बता दें रोडोफाइसी, रोडोफाइसी जो होते हैं ये आपके लाल वर्णक शैवाल होते हैं। राइट आंसर क्या है? रोडोफाइसी इसका सही उत्तर है। ला, लाल वर्णक शैवाल आपके रोडोफाइसी होते हैं। अगला क्वेश्चन है, परमाणुओं से ऊर्जा प्राप्त ऊर्जा को कहते हैं। तो यहाँ पे सही उत्तर है नाभिकीय ऊर्जा। परमाणुओं से प्राप्त ऊर्जा को हम लोग क्या कहते हैं? नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। नाभिकीय ऊर्जा यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान आधा कर देते हैं तो उसकी गतिज ऊर्जा जो काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक है, वो क्या हो जाती है? आधी हो जाती है, या उसका जो काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो दुगनी हो जाती है, क्या हो जाती है? सही ऑप्शन था आधी हो जाती है। यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान यानी कि जो आपका एम से डिनोट किया जाता है आधा कर देते हैं तो उसकी गतिज ऊर्जा भी आधी हो जाती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? आधी, हाफ हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, जापान के निकासी किस शैवाल का प्रयोग, निवासी जो है किस शैवाल का प्रयोग जो है भोजन के रूप में करते हैं? तो इसका राइट आंसर है पोरफाइरा। आपको बता दें जापान के निवासी जो हैं पोरफाइरा एक शैवाल है जिसका यूज़ करते हैं भोजन के रूप में, खाते हैं यानी कि, ठीक है, पोरफाइरा इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, दूध का पीएच कितना होता है? पीएच मान, तो दूध का पीएच मान आपका होता है six point four, six point four इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। दूध का पीएच मान होता है सिक्स पॉइंट फोर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, कंबोडिया में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे सही उत्तर बता दें देव यानी खोबरागडे, देव यानी खोबरागडे जी को यहाँ पे कंबोडिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। तो देव यानी खोबरागडे इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा देव यानी खोबरागडे। अगला क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, निम्न में से किसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? आपको बता दें यहाँ पे सही उत्तर है एजोला। एजोला को यूज़ किया जाता है जैव उर्वरक के रूप में, ठीक है, एजोला को जो है जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग करते हैं, एजोला इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद के अनुसार दशराज युद्ध किस नदी पर हुआ था? तो आपको बता दें यहाँ पे ऋग्वेद के अनुसार दशराज जो युद्ध है ये आप लोगों का परुषणी एक नदी है, इस पर हुआ था। परुषणी यहाँ पे सही उत्तर हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है परुषणी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन आपको।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य को नृत्य को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने गरीबों की कथकली कहा है? तो दोस्तों इसको आ, सही आंसर इसका बताना था, इसका राइट आंसर है ओटाम थुल्लाल। ठीक है, ओटाम थुल्लाल इसका राइट आंसर है। ओटाम थुल्लाल जो है आपका एक नृत्य है जिसको पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने गरीबों की कथकली कहा है। तो ओटाम थुल्लाल इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस नृत्य को पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने गरीबों की कथकली कहा है। अगला क्वेश्चन है, जहांगीर ने फारस के राजा शाह अब्बास प्रथम की पेंटिंग के लिए किसे भेजा था? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर है बिशन दास। बिशन दास इसका राइट आंसर है। जहांगीर ने फारस के राजा शाह अब्बास प्रथम की पेंटिंग के लिए जो है बिशन दास को फारस भेजा था। तो बिशन दास यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पणजी किस भारतीय राज्य की राजधानी है? तो आपको बताते हैं इसका सही उत्तर है गोवा। गोवा जो है आपको बता दें पणजी जो है गोवा भारतीय राज्य की राजधानी है। यहाँ पे गोवा इसका सही उत्तर हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, ओजोन की परत वायुमंडल की किस सतह में होती है? तो समताप मंडल इसका राइट आंसर था। ओजोन की परत वायुमंडल के समताप मंडल में होती है। सही उत्तर क्या था? समताप मंडल इसका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन किस दिन प्रारंभ हुआ था? तो इसका सही उत्तर है 12 मार्च 1930 ईस्वी। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है ये आपका 12 मार्च 1930 ईस्वी को प्रारंभ हुआ था। किसके द्वारा प्रारंभ हुआ था? इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखें, देखते हैं कितने छात्र इसका सही आंसर दे पाते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो 12 मार्च 1930 ईस्वी को प्रारंभ हुआ था, किसके द्वारा आरंभ किया गया था? कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर लिखें। अगला क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, किसने वंदे मातरम समाचार पत्र प्रारंभ किया था? तो दोस्तों आपको बता दें इसका सही उत्तर है विपिन चंद्र पाल। विपिन चंद्र पाल जी ने यहाँ पे जो है वंदे मातरम समाचार पत्र को जो है प्रारंभ किया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? विपिन चंद्र पाल यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद जो 19 है प्रदान करता है, तो भारतीय भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 जो है छह स्वतंत्रताओं को प्रदान करता है, छह स्वतंत्रताओं को यहाँ पे प्रदान करता है। राइट आंसर हो जाएगा भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 छह स्वतंत्रताओं को प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, नए राज्य के गठन की क्षमता निहित होती है, तो इसका राइट आंसर है संसद में। नए राज्य के गठन की क्षमता जो है संसद में निहित होती है, संसद इसका राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा के पहले स्पीकर कौन थे? तो आपको बता दें जे वी मावलंकर इसका राइट आंसर है। लोकसभा के पहले स्पीकर जो थे जे वी मावलंकर थे, जे वी मावलंकर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा के पहले स्पीकर जे वी मावलंकर थे।
अगला क्वेश्चन है रीजनिंग का। जिस प्रकार से सात का संबंध है अड़तालीस से, उसी प्रकार से बारह का संबंध किससे होगा? तो जैसा कि आप लोग जानते हैं सात का स्क्वायर अगर हम लोग करते हैं तो ये होता है उनचास, और इसमें अगर एक माइनस करते हैं तो अड़तालीस आता है। इसी प्रकार से हम लोग बारह का भी स्क्वायर करते हैं तो ये आपका एक सौ चवालीस आता है, और इसमें अगर हम लोग एक माइनस करते हैं तो ये आपका एक सौ तिरालीस आ जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाता है, एक सौ तिरालीस इसका सही उत्तर हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। जिस प्रकार से सात का संबंध अड़तालीस से, उसी प्रकार से बारह का संबंध जो है एक सौ तिरालीस से हो जाता है राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है सी एच ए आई आर यानी कि चेयर, यहाँ पे आई लास्ट में जो दिख रहा है ये आपका नहीं है, ठीक है, आई नहीं है, C H A I R, क्योंकि यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे पाँच ही लेटर है। चेयर का संबंध जिस प्रकार से R I A H C से है, उसी प्रकार से टेबल का संबंध किससे होगा? तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे जस्ट इसकी मिरर इमेज दी हुई है। आर आप लोगों का पहले आ गया, आई फिर इसके बाद ए, फिर सी, इसके बाद एच, इसके बाद लास्ट में सी। तो यहाँ पे कुल मिला के मिरर इमेज हम हमको इसका भी बताना है। तो इसके पहले ई आ जाएगा, L B A T, L bat, इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा E L B A T, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप सभी के लिए, और इसका पैटर्न जो है आप लोगों को कमेंट सेक्शन में लिखना है इसके आंसर, ठीक है, पैटर्न का आंसर। जिस प्रकार से बी डी एफ, यहाँ पे आई आई जो दिख रहा है ये नहीं है, बी डी एफ के बाद कॉमा है, क्वेश्चन मार्क है, पी आर टी है और डब्ल्यू वाई ए है। तो आपको बताना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे पैटर्न बनना है, और पैटर्न आप लोगों को जो भी पैटर्न बनना है ये आपको आंसर करना है कमेंट सेक्शन में। यहाँ पे जो फील होगा वो होगा आई के एम, आई के एम यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जितने भी क्वेश्चन है सभी का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड किया जाएगा, तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि चौदह इक्कीस है, तीस है, इकतालीस है, चौवन है, और इसके बाद वाला पारा है सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन इसका राइट आंसर था। और अगला क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में देना है, अभी कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है।